नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Pravin Khetan है और स्वागत है आपका एक्सप्रेसो के अगले एपिसोड में। हम एक्सप्रेसो के साथ एक वीडियो सीरीज बना रहे हैं जिसमें कि हम IPO के ऊपर चर्चा करेंगे। IPO होता क्या है, IPO की एनालिसिस करती है, IPO की सारी टर्मिनोलॉजी, ताकि आप एक अच्छा IPO चुन पाए। तो इस सीरीज में हम चौथी वीडियो लेकर के आ रहे हैं। आज हम डिस्कस करेंगे ipo allotment process के बारे में कि कैसे शेयर्स अलॉट होते हैं IPO में, सारा का सारा ipo allotment process. तो इस वीडियो का ऑब्जेक्टिव है ये समझना कि भाई कितने टाइप के investors होते हैं, जो कैटेगरीज होती है investors की, उसके बारे में हम समझेंगे, allotment कंडीशंस के बारे में हम समझेंगे, ओवर सब्सक्रिप्शन के केस में क्या होता है, अंडर सब्सक्रिप्शन के केस में क्या होता है, इसको समझेंगे, आपका IPO एप्लीकेशन क्यों रिजेक्ट हो जाता है या फिर आपको allotment मिलती ही नहीं है तो क्यों आपको IPO की allotment नहीं मिलती है, इसको भी हम समझेंगे। और फाइनली हम समझेंगे कि कहां पे आपको पता चलेगा कि आपका आ, आपको IPO जो आपने अप्लाई किया था उसकी allotment हुई है या नहीं हुई है। तो सबसे पहले समझते हैं कि कौन लोग हैं जो IPO में पार्टिसिपेट करते हैं। पहली कैटेगरी है वो है क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर्स की। जी हाँ, क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर्स खासकर कंपनीज होती हैं, जैसे कि फॉरेन इंस्टीट्यूशनल investors, विदेशी संस्थागत निवेशक इसी कैटेगरी में आते हैं। इसके अलावा हमारे जो डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल investors हैं, बैंक्स हैं, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं, ये सारे के सारे भी हमारे क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर्स में आते हैं। इसके अलावा एक कैटेगरी और डाल सकते हैं हम यहाँ पे एंकर investors की। ये वो लोग हैं जो 10 करोड़ से ज़्यादा की IPO की एप्लीकेशन करते हैं। फिर हमारे पास आता है नॉन इंस्टीट्यूशनल investors का कैटेगरी। नॉन इंस्टीट्यूशनल investors में हमारे पास होते हैं कॉर्पोरेट, हमारे पास होते हैं individual other than retail investors. फिर हमारे पास थर्ड कैटेगरी आती है रिटेल इंडिविजुअल investors की, इनको हम आरआरआई बोलते हैं। और फिर आती है हमारे पास रिजर्व कैटेगरी होती है, कुछ एम्प्लॉयज़ के लिए, कुछ खास लोगों के लिए कि भी हमें इतना परसेंट उनके लिए भी कुछ रिजर्व रखते हैं। कुछ शेयर से डिस्काउंट पे भी देते हैं एम्प्लॉयज़ को IPO में। फिर फाइनली हमारी जो कैटेगरी होती है वो कैटेगरी होती है हमारी प्रमोटर्स की।
अब इन सबको IPO में सेबी की गाइडलाइन के हिसाबिक एक कोटा निर्धारित किया जाता है। तो उसी कोटे के अंदर हम शेयर्स को अलॉट करते हैं, यानी कि कंपनी उस कोटे में शेयर्स को अलॉट करती है। तो जो हमारा क्यू क्यू आई बी होता है उसका मैक्सिमम कोटा होता है IPO में 50% का, उससे ज्यादा शेयर्स उनको अलॉट नहीं किए जाते हैं। इसमें भी 60% जो है क्यू आई बी में भी रिजर्व कर सकती है company within the particular, within the Q I B for a particular category. इसके अलावा हमारे पास होता है नॉन इंडिविजुअल और नॉन इंस्टीट्यूशनल investors. तो नॉन इंस्टीट्यूशनल investors को हम लोग जो है मिनिमम अप्लाई करने का जो कोटा होता है वो होता है 15% का, और ये वो लोग होते हैं जो जिन्होंने IPO में 2 लाख से ज्यादा की इन्वेस्टमेंट करी है। अगर आप रिटेल investors हैं तो आप 2 लाख से ज्यादा अप्लाई नहीं कर सकते हैं रिटेल investors के कैटेगरी में, आप इससे ज्यादा अप्लाई नहीं कर सकते हैं। हाँ, रिटेल के लिए भी कंपनी को तकरीबन 35% का कोटा रिजर्व रखना पड़ता है। तो अब हम समझते हैं कि क्या होता है ओवर सब्सक्रिप्शन के केस में, एक पूरे डिटेल एग्जाम्पल के साथ। तो अब यहाँ पे हम एक एग्जाम्पल ले रहे हैं जिसमें मैंने तीनों कैटेगरी ब्रॉडली दी है, QIB, HNI और NII और रिटेल investors. हम ये अज्यूम कर रहे हैं कि कंपनी जो है टोटल शेयर्स जो इशू कर रही है या अलॉट कर रही है QII, QIB section में, वो हमारे पास है लगभग 5 लाख शेयर्स का, 1.5 लाख है HNIs के लिए, NIIs के लिए, और 3.5 लाख है यानी कि 35% है लगभग रिटेल investors के लिए। बट जो हमारी एप्लीकेशन आई वो QIB में 50 लाख की आई, नॉन इंस्टीट्यूशनल investors में हमारे पास फिर 15 लाख की आई, और रिटेल investors की कैटेगरी में ये हमारे पास तकरीबन आया 35 लाख का। तो लगभग जितना रिजर्व है उससे 10 गुना तीनों कैटेगरी में हम देख रहे हैं एप्लीकेशन हमारे पास आई। तो ये एक सिचुएशन है ओवर सब्सक्रिप्शन की। तो इस सिचुएशन में होता यह है कि जो QIB है उनको, उनमें 10 टाइम्स की ओवर सब्सक्रिप्शन है। तो अगर QIB ने, किसी QIB ने 1 लाख शेयर्स का एप्लीकेशन दिया होगा तो उसको लगभग 10% यानी कि 10,000 शेयर्स तो अलॉट होंगे ही होंगे। और अगर हम बात करें नॉन इंस्टीट्यूशनल investors की या HNIs की जो 2 लाख से ज़्यादा की इन्वेस्टमेंट करते हैं, उनको भी लगभग आप मान के चलो कि एक लॉट मिलेगा ही मिलेगा एवरी टेन लॉट्स अप्लाइड, ठीक है। बट यहाँ पे रिटेल investors के साथ सिचुएशन थोड़ी डिफरेंट होती है, इनके लिए लॉटरी निकलती है एक तरह से, और इनकी प्रोबेबिलिटी होगी इस सिचुएशन में किसी भी रिटेल investors को के शेयर्स allotment की लगभग दस प्रतिशत। क्यों? क्योंकि दस गुना एप्लीकेशन हमारे पास आई है। तो इस सिचुएशन में रिटेल investors को allotment मिल भी सकती है और allotment नहीं भी मिल सकती है। हाँ, यहाँ पे अगर आपको allotment चाहिए ही चाहिए, ठीक है, या आप पॉसिबिलिटी बढ़ाना चाहते हैं कि भाई हमारा allotment मिलने का chances बहुत ज़्यादा बढ़ जाए, तो आप अप्लाई कर सकते हैं एच एन आई कैटेगरी में, यानी कि high net worth individual non institutional investors की कैटेगरी में। यहाँ पे आपको कुछ कंडीशंस हैं कि आपको कम से कम दो लाख से ज़्यादा का IPO अप्लाई करना पड़ेगा। इसके अलावा आपको जनरली कैप प्राइस सेलेक्ट करना होता है IPO एप्लीकेशन में। देखिए, जब आप बुक बिल्डिंग प्रोसेस में जाते हैं तो एक फ्लोर प्राइस होता है। यहाँ पे हम मानते हैं सौ रुपया फ्लोर प्राइस है और एक सौ बीस रुपया हमारा कैप प्राइस है। तो जनरली allotment हो इस बात की गारंटी के लिए आपको अपर बैंड जो है हमारा, यानी कि जो कैप प्राइस है उसी के ऊपर अप्लाई करना होता है। और एक प्रॉब्लम और है इस कैटेगरी में कि आपको जो रिटेल को थोड़ा बहुत डिस्काउंट मिलता है IPO में, वो एच एन आई कैटेगरी में या नॉन इंस्टीट्यूशनल investors कैटेगरी में नहीं मिलेगा आपको। आप एप्लीकेशन भी विड्रॉ नहीं कर सकते हैं अगर आप एच एन आई कैटेगरी या एन आई आई कैटेगरी में जाते हैं तो। ये थोड़ी सी लिमिटेशंस है, बट हाँ allotment मिलने के पूरे पूरे चांस होते हैं। अब समझते हैं कि अंडर सब्सक्रिप्शन के केस में क्या होता है। तो फिर से हम उस एग्जाम्पल को लेते हैं जहां पे हमने कुछ शेयर्स रिजर्व किए थे कंपनी के, और यहां पे हम देखते हैं कि क्यूआईबी सेक्शन में टू टाइम्स की allotment हुई है, एच एन आई सेगमेंट में फाइव टाइम्स की allotment एप्लीकेशन आई है, सॉरी एप्लीकेशन आई है, और रिटेल investors की कैटेगरी में थोड़ी सी अंडर सब्सक्रिप्शन है। अगर हम देखें तो यहाँ पे टोटल साढ़े तीन लाख शेयर्स रिजर्व किए गए थे, बट दो लाख अस्सी हजार जो शेयर्स हैं वही हमारे पास अप्लाई हुए हैं। अब इस तरह के सिचुएशन में क्यूआईबी को तो लगभग हर बीस हजार की एप्लीकेशन पे दस हजार शेयर जो हैं अलॉट हो जाएंगे। जो हमारे पास एच एन आईज हैं उनको भी हर पांच लॉट पे एक लॉट अलॉट हो जाएगा।
बट रिटेल इन्वेस्टर को यहाँ पे फायदा है, इस बात की गारंटी होगी कि वो जितने भी लोगों ने अप्लाई किया है सबको कम से कम एक लॉट तो मिलेगा ही मिलेगा। ठीक है, तो ये बहुत ही अच्छा सिचुएशन है जहाँ पे रिटेल का थोड़ा सा कम एप्लीकेशन है तो सारा का सारा आपको मिल जाएगा। बट ध्यान देने वाली बात है कि ये जो मैंने एग्जाम्पल लिया है, इस एग्जाम्पल में सिर्फ रिटेल कैटेगरी में अंडर सब्सक्रिप्शन है। क्या होता है अगर सारी कैटेगरी में अंडर सब्सक्रिप्शन हो? तो अगर सारी कैटेगरी में अंडर सब्सक्रिप्शन होगा तो क्या होगा इस सिचुएशन में? इस सिचुएशन में हमने देखा कि सारे कैटेगरी में ऑलमोस्ट अंडर सब्सक्रिप्शन है, यानी कि एप्लीकेशन बहुत कम आई है क्यूआईबीज में भी, एचएनआईज में भी और रिटेल इन्वेस्टर्स में भी। और टोटल अगर हम देखें तो ये लगभग 77% है मात्र टोटल नंबर ऑफ शेयर्स जो कंपनी इशू करना चाहती है उसका, यानी कि नंबर ऑफ शेयर्स जो रिजर्व्ड हैं उसका सिर्फ 77% है। अब इस सिचुएशन में क्या होता है? इस सिचुएशन में जनरली IPO को फेल माना जाता है। अगर IPO एप्लीकेशन 90% से कम है, जितने भी शेयर्स हम बेचना चाहते हैं उसका 90% से कम है, तो IPO को फेल माना जाता है। इस सिचुएशन में आपका पैसा कंपनी आपको वापस कर देती है, सारा का सारा पैसा जो है रिटर्न हो जाता है इन्वेस्टर्स को। हाँ, एक बात होती है कि इससे कंपनी का जो क्रेडिट है वो अफेक्टेड होता है बहुत ज़्यादा, क्योंकि फेल होने के बाद कंपनी का क्रेडिट अफेक्टेड होने के चांसेस पूरे रहते हैं। कंपनी कुछ टाइम के बाद चाहे तो IPO लेके आ सकती है, दोबारा रिवैल्यूएशन करनी पड़ेगी, दोबारा इन्वेस्टर से बात करना पड़ेगा और सारा प्रोसेस जो IPO का है वो रिपीट होता है। अगर आपको स्टेप बाय स्टेप सारे प्रोसेस को समझना है तो पहली वीडियो जो हमने इस सीरीज में इशू करी थी, जो पब्लिश करी थी, उसको आप देख सकते हैं। उसका जो लिंक है इस वीडियो में ऊपर पॉपअप करेगा, आप चाहें तो उस पर क्लिक कर करके देख सकते हैं। तो हाउ टू चेक कि आपको allotment हुई है या नहीं हुई है। देखिए, जनरली अगर आपको IPO अलॉट होता है तो आपको एक allotment की ईमेल कंपनी के साइट से आती है और ये जो मेल है वो allotment डे के दिन आ जाती है या फिर लिस्टिंग से एक दिन पहले आपको आ जाती है, ताकि जब लिस्टिंग हो तो आप अगर शेयर्स बेचना चाहें तो आप बेच सकें। इसके अलावा कंपनी के रजिस्ट्रार की वेबसाइट पे या Bombay stock exchange, national stock exchange की वेबसाइट पे भी आपको allotment हुई है या नहीं हुई है इसका आप पता लगा सकते हैं। तो चलिए समझते हैं स्टेप बाय स्टेप कि कैसे आप अपने allotment के बारे में पता करेंगे। IPO एप्लीकेशन की स्टेटस को जानने के लिए कि allotment हुआ या नहीं हुआ है, आपको जाना है बीएसई इंडिया की वेबसाइट पे। उसके बाद आपको जाना है इन्वेस्टर्स सेगमेंट में, इन्वेस्टर्स टैब है, इस पर क्लिक करेंगे आप।
फाइनली आपके पास है इन्वेस्टर सर्विसेज, इस पे आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे है स्टेटस ऑफ इशू एप्लीकेशन, आप इस पे क्लिक करें। यहाँ पे सारा प्रोसेस होता है लिखा हुआ कि आपको मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। तो स्टेटस चेक करने के लिए आपको यहाँ पे status of issue application form में कुछ डेटा फिल करना है, आपको इक्विटी सेलेक्ट करना है अगर इक्विटी का है तो। उसके बाद अगर आपके पास IPO एप्लीकेशन नंबर है तो आप IPO एप्लीकेशन नंबर डाल सकते हैं। जो भी इश्यू हमारा अभी एक्टिव है उसका नाम आप सेलेक्ट करेंगे और या फिर आप डाल सकते हैं यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर की जगह पैन कार्ड नंबर। और जैसे ही आप सर्च करेंगे आपको डिटेल मिल जाएगी कि आपको IPO की allotment हुई है या नहीं हुई है। तो आपने समझा कि कैसे हम IPO के allotment status को बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की वेबसाइट पे चेक कर सकते हैं। इसके अलावा आप कंपनी के रजिस्ट्रार की वेबसाइट पे भी चेक कर सकते हैं। हाँ, अब हमें समझना होगा कि आखिर हमें क्यों IPO की allotment नहीं होती है या फिर हमारा IPO का एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाता है। इसका क्या रीजन है? देखिए, अगर बहुत ज़्यादा ओवर सब्सक्रिप्शन है तो भी आपको IPO की allotment नहीं आएगी, जैसा हमने अभी समझा। दूसरा रीजन होता है कि आपने बिड प्राइस जो है वो लोअर साइड पे सेट किया हो, कि मानते हैं कि फ्लोर प्राइस 100 है और कैप प्राइस 120, तो कई लोग फ्लोर प्राइस के ऊपर IPO की बिडिंग करते हैं। तो इस सिचुएशन में कई बार आपसे हायर बिड करने वाले लोगों को allotment मिल जाती है। इसके अलावा यह भी हो सकता है कि आपने IPO की एप्लीकेशन सेम पैन कार्ड से मल्टीपल टाइम्स करी हो, तो ये भी एक बहुत बड़ा रीजन है। अगर आप चाहें तो अपने घर में सारे फैमिली मेंबर्स के नाम से आप IPO अप्लाई कर सकते हैं, पर ध्यान रखिएगा कि एक पैन कार्ड से एक ही बार आपको रिटेल कैटेगरी में अप्लाई करना है। अगर आप गलती से कुछ इंफॉर्मेशन गलत फिल कर देते हैं IPO एप्लीकेशन में तो उससे भी फर्क पड़ता है। जैसे नेम मिसमैच हो रहा हो आपका पैन कार्ड पे और आपने जो टाइप किया है उस पे, या फिर बैंक डिटेल्स में, तो इस तरह के सिचुएशन में, या डीमैट अकाउंट नंबर आप उसमें गलत डाल रहे होते हैं, तो अगर आपने IPO का फॉर्म गलत भरा है तो इसके कारण भी आपको रिजेक्शन आ सकती है। तो ये कुछ एक मेजर रीजन होते हैं हमारे IPO के एप्लीकेशन का रिजेक्ट होने का या फिर allotment नहीं होने का। तो दोस्तों, आगे वाली वीडियो में हम समझेंगे कि एक्सप्रेसो सॉफ्टवेयर को यूज करके कैसे हम IPO की एप्लीकेशन कर सकते हैं और बहुत ही इजी प्रोसेस है। अगली वीडियो में इसको आप देखना मत भूलना। और दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो को लाइक करना और दोस्तों के साथ शेयर करना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।